एल का थ्री होता है। वैल्यू
देखिए, हाँ देखिए,
नंबर ऑफ हो जाएँगे सर माइनस थ्री से थ्री।
तो देखिए यहाँ पे हम लोग कहेंगे कि एल वैल्यू थ्री है। अब एल वैल्यू थ्री का मतलब क्या हो गया? एल वैल्यू अगर जीरो होती तो एस ऑर्बिटल होता, और वन होती तो पी ऑर्बिटल होता, टू होता तो डी ऑर्बिटल होता, और थ्री है इसका मतलब क्या है? एफ ऑर्बिटल है। अब ये एफ है, लेकिन ये एफ, एफ के क्या कहे गए हैं? नंबर ऑफ, ये तो एफ सबसेल है, क्या है ये? सबसेल है, ऑर्बिटल तो है नहीं, है ना। तो एफ में कितने ऑर्बिटल होंगे? तो अगर आपको एल वैल्यू पता है तो हमें पता है कि पॉसिबल वैल्यू ऑफ एम क्या होता है, माइनस थ्री से लेके प्लस थ्री तक। तो माइनस थ्री मतलब वन से लेके वन कॉमा टू, तीन वैल्यू इधर हो गई और तीन इसका क्या हो गया, निगेटिव हो गया, मतलब माइनस टू और माइनस वन, और एक क्या हो गया, जीरो हो गया। इसका मतलब कितना आ गया, सेवन आ गया। ये बात समझ में आ गया? ठीक है, तो आंसर क्या हो गया आपका, सी ऑप्शन is correct. वैसे सबसे पहले नजर में तुरंत दो ऑप्शन रिजेक्ट हो रहे थे, एल वैल्यू थ्री थी तो एफ ऑर्बिटल होना चाहिए, तो ऑप्शन कौन सा रिजेक्ट हो रहा था, फर्स्ट और लास्ट रिजेक्ट हो रहा था। अब दो ऑप्शन थे अपने पास, है ना, बी और सी में। तो अब सोचना चाहिए कि जैसे पी ऑर्बिटल है तो उसके, अ, पी सबसेल है तो उसमें कितने डीजनरेटेड ऑर्बिटल होते हैं, उसमें P X, P Y, P Z, तीन डी, अ, डीजनरेटेड ऑर्बिटल होते हैं सेम एनर्जी के। इसी तरह से हमारे पास डी के बाद क्या, डी सबसेल हो गया, तो डी सबसेल का मतलब एल वैल्यू कितना हो गया, टू हो गया। अब एल वैल्यू टू है तो वन से लेके एल तक, मतलब वन से लेके टू तक दो ये हो जाएँगे, और माइनस में और प्लस जीरो, मतलब गिवन एल के लिए जो नंबर ऑफ क्या होंगे, ऑर्बिटल्स हो जाएँगे, वो क्या हो जाएँगे, टू एल प्लस वन हो जाएँगे। और हर ऑर्बिटल दो इलेक्ट्रॉन होल्ड करता है, तो अगर उसकी बात करी जाएगी तो आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो कहा गया है, पहला ऑप्शन कहा गया है कि one S and two S orbital are spherical in shape. ये तो सही है कि एस ऑर्बिटल कोई भी हो, कोई भी एन एस हो, स्फेरिकल शेप का होता है। सेकेंड ऑप्शन दिया गया है the probability of finding the electron is maximum near the nucleus, बिल्कुल सही है, न्यूक्लियस के नियर, नजदीक क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी, ये भी सही है, मतलब दो ऑप्शन हम नहीं टिक करने वाले हैं, इनकरेक्ट हमें चाहिए। तीसरा दिया गया है the probability of finding the electron at given distance is equal in all direction. ठीक है, इसका मतलब कि जब हम इधर चलेंगे तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो मिलती जा रही है, जो यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिलेगी वही यहाँ मिलेगी। तो ये स्फेरिकल सिमेट्री है, इसीलिए तो कहते हैं कि स्फेरिकल सिमेट्री है, इसका मतलब रेडियल डायरेक्शन में प्रोबेबिलिटी क्या होगी, हर जगह सेम होगी। अगर आर हम सेम रख दें, रेडियस सेम रखें, ये कोई वैल्यू स्मॉल are हो गई, ये रेडियस हमने सेम रख दिया, इस स्फीयर के सरफेस पे हम देखें तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या होगी, इक्वल होगी। ये भी ऑप्शन सही है, तीनों ऑप्शन सही है। अब चौथा गलत होगा, लेकिन देख लेते हो कह क्या रहा है। कह ये रहा है the probability density of, uh, electrons for two S orbital decreases uniformly. यही लाइन गड़बड़ है। देखिए ये टू एस के लिए है, जब सेंटर से मतलब न्यूक्लियस से आगे बढ़ेंगे तो डेंसिटी डिक्रीज करेगी और यहाँ जीरो हो जाएगी, लेकिन जीरो होने के बाद फिर बढ़ने लगेगी। इस जोन में डेंसिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो जब रेडियली हम जा रहे हैं, बाहर की तरफ जा रहे हैं रेडियली, तो पहले डेंसिटी न्यूक्लियस से इस जोन तक डेंसिटी क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है। उसके बाद नोडल सरफेस आ रहा है, रेडियल नोड आ रहा है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जीरो है, लेकिन वो अल्टीमेट नहीं है। फिर आगे जाके नोडल सरफेस के बाद फिर डेंसिटी क्या हो रही है, इंक्रीज कर रही है। मतलब जो इसने कह रखा है कि कंटिन्यूअसली डिक्रीज कर रहा है, ये स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है। ये बात समझ में आया ना? तो ये आप, और ये क्या कहे जाएँगे, ये वाला जोन क्या कहा जाएगा, that is radial node, node है, है ना, रेडियल नोड है, ठीक। तो अब बताइए जो आपका यहाँ पे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है वो क्या दिख रहा है, वन दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो हाँ एल वैल्यू है, एस ऑर्बिटल है, तो एल वैल्यू जीरो हो गई। यहाँ पे इसका मतलब एंगुलर नोड क्या हो गया, वो एल के बराबर होता है, that is equal to L, तो इसके कोई भी एंगुलर नोड नहीं होगा। रेडियल नोड क्या होता है, N minus L minus one, मतलब एन वैल्यू यहाँ पे वन है माइनस जीरो, तो one minus zero minus one क्या आ गया, जीरो। इसका मतलब कि वन एस में एंगुलर नोड भी नहीं होगा। इसका मतलब कि जो टोटल नोड हो गया, ना तो रेडियल है इसमें, ना तो क्या है, एंगुलर है, तो जीरो हो गया, ठीक है। बात करते हैं थ्री पी की, तो यहाँ थ्री पी में एन वैल्यू क्या दिख रही है, थ्री है, एल वैल्यू क्या है, पी ऑर्बिटल है, वन हो गया। इसका मतलब एंगुलर नोड वन हो जाएगा, radial node three minus one minus one कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो एक एंगुलर नोड और एक रेडियल नोड, दो हो गया। या यहाँ से डायरेक्ट निकाल लीजिए इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करके, ठीक है। इसी तरह से ये सारा कर लेंगे हम लोग, ठीक है।
आपको बताना था कि फोर डी ऑर्बिटल है, फोर डी ऑर्बिटल, और आपको एंगुलर नोड दिया था सेलेक्ट करने के लिए, और ऑप्शन दे रखा था, पहला ऑप्शन था फर्स्ट फोर, सेकेंड ऑप्शन था थ्री, थर्ड ऑप्शन था टू और फोर्थ ऑप्शन था वन, एंगुलर नोड। ठीक है, तो एंगुलर नोड तो सिंपल है, वो सिर्फ एल वैल्यू पे डिपेंड करेगा, तो एल वैल्यू कितनी है इसकी, टू है, तो आंसर कौन सा सही हो जाएगा, थर्ड वाला सही हो जाएगा। ये बात समझ में आया? अब अगर रेडियल नोड की बात करते तो क्या हो जाता, n minus L minus one, इसका मतलब four minus two minus one, तब ऑप्शन कौन सा चूज करते हैं हम लोग, फोर्थ वाला चूज करते। लेकिन ये तब करते जब हमसे रेडियल नोड पूछता, और टोटल नोड अगर पूछता तो टू प्लस वन क्या हो गया, थ्री, तब ऑप्शन कौन सेलेक्ट करते, सेकेंड सेलेक्ट करते। तो अलग अलग दुनिया है, अलग अलग उसको याद है और अलग अलग तरीके से अटेम्प्ट कर देगा, नहीं पता रहेगा। ठीक,
सर सुबह में क्लास नहीं थी।
हाँ कैसे,
बाईस थ्री S P D sir three S three P three D D के पाँच
सर में आ रहा है तो कि में हो जाएगा थ्री हो जाएगा उसका।
हाँ देखिए, तो हम लोग ये कहेंगे कि आपका थर्ड सेल है, तो थर्ड सेल का क्या मतलब हुआ, थर्ड सेल का मतलब हुआ कि फर्स्ट होता है, एल सेकेंड होता है, और एम क्या होता है, थर्ड सेल होता है, एम सेल हो गया।
डी डी और।
और एम सेल के लिए जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है एन इक्वल्स टू थ्री हो गया, तो दिया ही है थर्ड सेल। अब थ्री के लिए जो पॉसिबल वैल्यू ऑफ एल है, एजिमुथल क्वांटम नंबर, वो क्या होता है, जीरो से लेके एन, एन माइनस वन तक, मतलब जीरो से लेके थ्री माइनस वन मतलब टू तक। तो क्या क्या एल वैल्यू हो जाएगी, एल वैल्यू जीरो हो जाएगी, एल वैल्यू वन हो जाएगी, और एल वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। ये एल वैल्यू हो गई। अब गिवन एल के लिए जो पॉसिबल वैल्यू ऑफ एम है, मतलब अलाइनमेंट्स, वो क्या हो जाएगा, जीरो, मतलब माइनस एल से लेके प्लस एल तक। यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन से लेके प्लस वन तक, तो बीच में एक जीरो आने वाला है। माइनस टू से लेके प्लस टू तक, तो बीच में बहुत लोग आने वाले हैं, माइनस वन आने वाला है, जीरो आने वाला है, वन आने वाला है। इसका मतलब इतने ऑर्बिटल्स एसोसिएटेड है। अगर इस कॉम्बिनेशन की बात करी जाए तो ये कॉम्बिनेशन क्या बता रहा है, ये बता रहा है थ्री डी और ये क्या हो गया, डी एक्स वाई।
है ना, एक डिजनरेटेड ऑर्बिटल है। तो बात समझ आया कि नहीं आया? ये उसकी बात कर रहा है। अगर हम बात करें कि ये क्या बता रहा है, ये तीनों पेयर्स क्या बता रहे हैं, थ्री एस बता रहे हैं। किसको बता रहे हैं? थ्री एस को। अच्छा, अगर कोई कहे ये पेयर क्या बता रहा है, तो अब क्या कहेंगे? अरे इसको लेते हुए, है ना, तीन चाहिए ना इससे भी। इसका मतलब ये थ्री है, एल वैल्यू वन मतलब पी ऑर्बिटल है, और ये पी एक्स हो गया। ये होता तो पी वाई होता है। तो हम यहाँ से सोच लेंगे कि पाँच ऑर्बिटल ये हो गए, तीन ये आठ हो गए, और प्लस एक क्या हो गया, नौ हो गया। लेकिन हम लोग कभी भी कंपटीशन में ऐसे अप्रोच नहीं करेंगे, हम ऐसे सोचेंगे दूसरी तरीके से। कैसे? हमने कहा कि थर्ड सेल की बात कर रहे हैं, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है, थ्री है, तो इसकी कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, टू एन स्क्वायर की। इसका मतलब टू इंटू थ्री का स्क्वायर मतलब एट्टीन इलेक्ट्रॉन, एट्टीन इलेक्ट्रॉन रखा जाएगा। कितने बॉक्स चाहिए? नाइन बॉक्स चाहिए, मतलब नाइन ऑर्बिटल्स चाहिए। सीधे हो गया। ये बात समझ में आया ना कि नाइन बॉक्स चाहिए मतलब नाइन ऑर्बिटल्स हैं। हम ऐसे नहीं जाएँगे अप्रोच करने, है ना। कल के लिए दे दिया एन इक्वल्स टू थर्टीन दे दिया तो हमारे लिए कॉल हो जाएगा, है कि नहीं? हम लोग ऐसे क्यों सोचें? तो हम लोग कहेंगे एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन्स ऊपर स्पिन में होंगे ऊपर की तरफ, और एन स्क्वायर क्या होंगे, नीचे की तरफ होंगे। वो total two n square electron हो गए, तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल जो हो जाएँगे वो एन स्क्वायर हो जाएँगे। तो इधर से ज्यादा सही है, है ना, टाइम सेविंग है। देखिए इसमें क्या डिस्कस करना है कि which of the following is responsible to ruled out the existence of definite path of trajectory of an electron, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉन की ट्रेजेक्ट्री, है ना, सबसे पहले कौन मॉडल दिया था, ठीक है, थॉम्सन मॉडल था, प्लम पुडिंग मॉडल, है ना, वो तो एकदम में महान था, ठीक है। उसके बाद रदरफोर्ड आया, रदरफोर्ड, रदरफोर्ड ने क्या कहा था कि इलेक्ट्रॉन प्लेनेटरी मॉडल दिया था उसने, कि जैसे प्लैनेट्स हैं अराउंड the sun revolve कर रहे हैं, वैसे ही इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है अराउंड the nucleus. इसका मतलब उसको पता था कि इलेक्ट्रॉन यहाँ कब होता है, यहाँ होता है, है ना, उसको पता था ना कि इलेक्ट्रॉन इस पाथ पे चलता है, तो इलेक्ट्रॉन के पोजीशन में उसे सर्टेनिटी थी ना, अनसर्टेनिटी उसके लिए क्या थी, जीरो थी। डेल्टा एक्स इलेक्ट्रॉन के पोजीशन में उसकी अनसर्टेनिटी क्या थी, जीरो थी। ये बात समझ में आया ना अरे यार। तो हम लोग कहाँ थे, हम लोग, हमने कहा कि जो मॉडल दिया था इसने रदरफोर्ड ने, उसके लिए जो पोजीशन में अनसर्टेनिटी थी वो क्या थी, जीरो थी, उसके लिए सर्टेन चीजें थी। वही काम ये रूल्ड आउट हुआ, है ना, उसके अपने डेफिनेट रीजंस थे, हम लोग बात करेंगे क्लासिकल मॉडल में। लेकिन फिर बाद में बात आई, आ, इसके बाद बोहर मॉडल आया। तो बोहर मॉडल में भी कुछ चेंज नहीं हुआ, वो भी ऑर्बिट की बात करता है, डेफिनेट एनर्जी लेवल्स, है ना। अब डिफरेंशिएट वहां करेंगे जब क्लासिकल मॉडल पढ़ेंगे तो, लेकिन उसके लिए भी पाथ डेफिनेट ही था, वो वन इलेक्ट्रॉन स्पेसी के लिए ट्रू था, है ना, बोहर्स मॉडल, ठीक है। मतलब हाइड्रोजन के लिए ट्रू था लेकिन हीलियम के लिए ट्रू नहीं था, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन स्पेसी हो गई, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन इसका निकाल दे तो एच ई प्लस बन जाएगा, है ना, इसके लिए ट्रू है क्योंकि दो से अब एक हो गए, है ना। वो लिथियम के लिए ट्रू नहीं है, तीन इलेक्ट्रॉन स्पेसी है। लिथियम प्लस के लिए भी ट्रू नहीं है क्योंकि अभी भी दो इलेक्ट्रॉन उसके पास है, एक और निकालते हैं टू प्लस के लिए। तो these are called hydrogen like atoms, इनके लिए ट्रू होता है। तो जो बोहर्स मॉडल है that is always true for only hydrogen और हाइड्रोजन लाइक एटम्स, ठीक है। लेकिन उसमें भी इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करता है, इसका मतलब वहां भी पाथ क्या है, डेफिनिट है, सर्टेन है, there is no uncertainty, delta x zero है। लेकिन इसको आप डुअल नेचर में पढ़ाया जाएगा आपको क्लास ट्वेल्थ में कि ये चीजें रूल्ड आउट कैसे होती है, है ना। तो हम कहते हैं जब हाइजेनबर्ग आया उसने कहा कि जो पोजीशन में अनसर्टेनिटी अगर डेल्टा एक्स है और मोमेंटम, उसके मोमेंटम में अनसर्टेनिटी डेल्टा पी है, तो जो ये प्रोडक्ट है ये इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो एच अपान फोर पाई होगी, इससे कम नहीं हो सकता है, हमेशा इससे क्या होगा, अनसर्टेनिटी ज्यादा होगा। That is called Heisenberg uncertainty principle. इसका मतलब ये हुआ कि जो बोहर ने या जो रदरफोर्ड ने ये डेफिनेट ट्रेजेक्टरी प्रपोज करी थी वो बात ही गलत थी, क्योंकि डेफिनेट रास्ता बताया नहीं जा सकता इलेक्ट्रॉन, जब इलेक्ट्रॉन को किसी पॉइंट पे लोकेट नहीं कर सकते तो ये कैसे बता सकते हैं कि ये इधर ही से चल रहा है, ये इधर कहीं और से नहीं आया है, है ना। तो इसे कहते हैं पार्टिकल नेचर। तो इन लोगों ने जो भी बात की थी पार्टिकल नेचर मान के करी थी इलेक्ट्रॉन को, लेकिन इलेक्ट्रॉन बाद में क्वांटम मैकेनिक्स कहता है कि वो वेव नेचर था, पार्टिकल नेचर नहीं है। जैसे ये साउंड है, एक ही साथ सबके पास है, लेकिन अगर ये चौक किसी को फेंके किसी एक के पास होगा, है ना। तो ये पार्टिकल नेचर है, लेकिन मेरा जो वॉइस है ये क्या है, वेव नेचर है। साइमल्टेनियसली इसके पोजीशन को सर्टेन नहीं बताया जा सकता, अनसर्टेन है, हर जगह है। ये बात समझ में आया ना। तो इसका मतलब इसमें चार नियम दिए गए थे कि किसके हिसाब से ये गलत है डेफिनेट पाथ। तो तीन तो वो पाउली, हुंड और अब्बाउ, ये लोग तो है नहीं, ये लोग तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के रूल को बताते हैं कैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है। आंसर क्या होगा, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। ये बात समझ में आ गया ना, ठीक है। ये आपका एट्थ था।
जब भी डी ब्रॉगली वेवलेंथ निकालते हैं, जैसे मैटर वेव है, मैटर वेव का मतलब होता है कि वेव अगर एसोसिएटेड है तो, तो वेव तो निकाल सकते हैं, वेव के पता कर सकते हैं, है ना, क्रस्ट अप क्रस्ट ये पता किया जा सकता है, और भी तरीके हैं। लेकिन किसी मैटर से, किसी पार्टिकल से कितना वेव एसोसिएटेड है, जैसे इलेक्ट्रॉन को अगर पार्टिकल ट्रीट करते हैं, या कोई हम लोग हैं, हम लोग चलते हैं अपने, हम लोग भी एक पार्टिकल बिहेवियर शो कर रहे हैं, हम लोगों की पोजीशन क्या है, सर्टेन है, अनसर्टेन बिल्कुल नहीं है। तो किसी भी, इसे कहते हैं मैटर, तो जो मैटर वेव कहा जाता है या डी ब्रॉगली वेवलेंथ कहेंगे, हम लोग कहेंगे वो वेवलेंथ कैसे कैलकुलेट करते हैं, एच अपान पी। पी होता है लीनियर मोमेंटम, मतलब एम इंटू we. अब वो कह रहा है कि क्या क्या चार पार्टिकल दिया है, वो कह रहा है इलेक्ट्रॉन है, है ना, पहला ऑप्शन में इलेक्ट्रॉन है, फिर कह रहा है अल्फा पार्टिकल है, क्या है, अल्फा पार्टिकल है ना, और तीसरा, तीसरा क्या दिया है, पार्टिकल, और तीसरा दिया है न्यूट्रॉन है, है ना, और चौथा दे दिया है प्रोटॉन है, है ना, प्रोटॉन। कह रहा है कि ये सब एक ही स्पीड से चल रहे हैं, एक ही वेलोसिटी है, तो किसकी डी ब्रॉगली वेवलेंथ छोटी होगी। तो हम लोग जानते हैं कि de Broglie wavelength lambda equals to H upon M भी होता है। एच और वी ये कांस्टेंट है, ये डिफ्रेंशिएट हो नहीं रहे हैं क्योंकि सबका सेम है, एच प्लैंक कांस्टेंट सबके लिए सेम है और we conditionally same दे रखा है कि सब एक ही वेलोसिटी स्पीड से मूव कर रहे हैं। इसका मतलब कि लैम्डा इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मास ऑफ the particle. अब हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन इनमें सबसे कम मास का होता है, ठीक है। उसके बाद प्रोटॉन, अल्फा पार्टिकल क्या होता है, doubly ionise helium atom, helium से इलेक्ट्रॉन निकाल लेंगे तो इसी को हम क्या कहते हैं, अल्फा पार्टिकल। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि इसका एटॉमिक नंबर टू है, तो इसके पास अभी भी दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होंगे, चार लोग होंगे, है ना, तो एटलीस्ट सबसे भारी हो गया वो अल्फा पार्टिकल। और बात रही बाकी दो लोगों की, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में कौन बड़ा, किसका मास ज्यादा होता है, डेटा कहता है न्यूट्रॉन का मास ज्यादा होता है, तो न्यूट्रॉन का मास ज्यादा है और प्रोटॉन का मास क्या है, अरे कम है, उसको टच कर दो, अच्छा ठीक है, ठीक है, प्रोटॉन का मास क्या हो गया, कम हो गया। लेकिन हम लोग जानते हैं इनवर्स रिलेशन है, मास इंक्रीज करेगा तो वेवलेंथ क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, तो जो वेवलेंथ अल्फा पार्टिकल का होगा सबसे कम हो जाएगा, फिर किसका होगा, न्यूट्रॉन का होगा, फिर क्या होगा, प्रोटॉन का होगा वेवलेंथ, और सबसे ज्यादा कौन डी ब्रॉगली वेवलेंथ प्रोड्यूस कर रहा होगा, इलेक्ट्रॉन कर रहा होगा। तो ये पूरी सीरीज हो गई। लेकिन आपके ऑप्शन के लिए सिर्फ क्या है, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ कौन प्रोड्यूस करेगा, तो अल्फा पार्टिकल ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेकंड सही हो जाएगा, ठीक है।
देखिए, कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस हैं, जैसे दो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, एक हो गया कॉपर और क्रोमियम। क्रोमियम का होता है 24 और कॉपर का क्या होता है? 29 होता है। These are the exceptional electronic configuration, 29 है ना। तो these are the two electronic configuration और हमें एक्सेप्शंस देखने हैं, उनके रीजन को एक्सप्लेन करना है, बस यही पूछा जाता है, ठीक है। देखिए, हम लोग कहते हैं क्रोमियम एटॉमिक नंबर 24 है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या हो गए? 24। क्रोमियम एटम है, न्यूट्रल होगा, नेगेटिव चार्ज भी इतना ही होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन भी क्या हो जाएँगे? 24 हो जाएँगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो अकॉर्डिंग टू अबाउ पहले वन एस को फिलअप करेंगे, वन एस स्क्वायर, फिर क्या हो जाएगा? टू एस स्क्वायर, फिर two P six, three S square और three P six,
Three three D three D three
four S two और थ्री डी, ठीक है, टेन कैसे हो जाएगा?
ten.
देखो ये दस हो गया, छह और चार दस, और दस दस बीस, और बीस चार क्या हो गया? चौबीस हो गया। ये बात समझ में आया ना? अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है four S two three D four, D four exist नहीं करता है, डी फोर एग्जिस्ट नहीं करता है। वजह क्या है? डी फोर का मतलब हुआ, ठीक है, ये डी है, डी में पाँच ऑर्बिटल होंगे, D X Y, D Y Z, D X Z, D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर, ये पाँच ऑर्बिटल हो जाएँगे। तो ये थ्री डी ऑर्बिटल पाँचों हैं। अगर इसमें चार इलेक्ट्रॉन भर दे, चार इलेक्ट्रॉन भर दे, तो दो प्रॉब्लम इसके साथ है। प्रॉब्लम नंबर वन, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एसिमेट्रिक है, सिमेट्रिकल नहीं है, और नेचर ऑलवेज लाइक सिमेट्री, है ना। पत्तियाँ देखिए, है ना, रिकॉर्ड नहीं कर रहे क्या?
Equal
नहीं हो रहे, ठीक है। जैसे पत्तियाँ देखिए वो सिमेट्री है, है ना, सिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है, कुछ भी, तो नेचर हमेशा सिमेट्री लाइक करता है। तो जो सिमेट्रिकल चीजें होती हैं वो ज्यादा स्टेबल होती हैं। तो ये सिमेट्री को क्या कर रहा है? लैक कर रहा है। That is the first, है ना। दूसरा काम है कि जो एक्सचेंज एनर्जी होती है, जैसे अगर हम बात करें इस इलेक्ट्रॉन को इससे एक्सचेंज करें, that is one exchange, इसको इससे एक्सचेंज करें, that is to exchange, इससे एक्सचेंज करें तीन एक्सचेंज, इससे एक्सचेंज करें चार, पाँच और क्या हो गया छह, छह एक्सचेंज है। अगर मैथमेटिकल टर्म में देखें तो हम कहेंगे कि चार इलेक्ट्रॉन है और चार में से कोई दो एक्सचेंज कर सकते हैं, तो हम कहेंगे four C two combination exchange करेंगे, और फोर सी टू की वैल्यू होती है four by two into three by one, है ना? तो टू टू जा फोर, यहाँ से भी आ गया आपका छह आ गया। ये बात समझ में आया ना? तो मैथ से हम लोग निकाल सकते हैं नंबर ऑफ़ एक्सचेंजेस कितने पॉसिबल हैं। अब अगर मान लीजिए ये जो फोर एस फिलअप है, ठीक है, तो दो बातें हमने बताई, एक क्या है नॉन सिमेट्री, एसिमेट्रिक है ये, ये प्रॉब्लम इसके साथ है, और दूसरा एक्सचेंजेस इसमें छह हो रहे हैं। और अगर ये फोर एस का एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है, है ना, और यहाँ फिलअप कर दें हम लोग, तो क्या हो जाएगा, ये पूरा सिमेट्रिकल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सिमेट्रिकल, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच। तो ये, ये फोर एस और थ्री डी में बहुत ज्यादा एनर्जी का गैप नहीं होता है, ठीक है। तो हम लोग कहेंगे कि अगर ये एनर्जी, ये इलेक्ट्रॉन प्रमोट कर दे अपना, तो यहाँ पे पाँच इलेक्ट्रॉन हो गए, एक तो सिमेट्रिकल हो गया, दूसरा जो हो गया वो हो गया एक्सचेंज हो गए five C two, number of exchanges, मतलब five by two into four by one, two two जा फोर, कितने एक्सचेंजेस पॉसिबल हैं, टेन एक्सचेंजेस पॉसिबल है, है ना। इसका मतलब एक्सचेंज एनर्जी ज्यादा हो गई, ये स्टेबलाइज हो गया, है ना। तो स्टेबिलिटी के दो रीजन है, एक सिमेट्री हो गई और दूसरा क्या हो गया, एक्सचेंज एनर्जी हो गई, जिसमें जितना ज्यादा एक्सचेंज होगा वो सिस्टम उतना ज्यादा स्टेबल होगा, जो जितना ज्यादा सिमेट्रिकल होगा वो सिस्टम उतना स्टेबल होगा। ये बात समझ में आया ना। तो जो ये करेक्शन है यहाँ पे, इसको करेक्ट कर लिया गया, ये इनकरेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। क्यों? दो चीजों से इनकरेक्ट है, तीनों नियम के हिसाब से ये सही है। अब बाउ को भी फॉलो करता है, पाउली को भी फॉलो करता है और हुंड को भी फॉलो करता है। तीनों को फॉलो करने के बावजूद ये गलत है, इसीलिए कहते हैं ये एक्सेप्शंस है, है ना, सारे रूल से परे। एक्सेप्शन के दो कारण हो गए, lack of symmetry and exchange energy, दो कारण गिनाएँगे। ये बात समझ में आ गया ना। अब उन दोनों को काउंटर करने के लिए ये नियम को वायलेट करेगा, है ना। और आपको ये बताना है कौन से नियम को वायलेट कर, करेगा जो करेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो जो करेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ये इनकरेक्ट हो गया, that is incorrect due to किसकी वजह से, एसिमेट्रिक, एसिमेट्रिक स्पेलिंग है ना गलत हो सकती है, एसिमेट्रिक और क्या हो गया, एक्सचेंज एनर्जी, एक्सचेंज है ना, लेस एक्सचेंज, हम यहाँ लिख दे रहे हैं या बाद में लिख दे रहे हैं लेस एक्सचेंज, ठीक। अब जब इसे करेक्ट किया गया, ये तीनों नियम को फॉलो कर रहा था फिर भी ये इनकरेक्ट था, तो जो फोर एस है उसे एक इलेक्ट्रॉन लिया गया और डाल दिया गया, है ना, कहां पे, थ्री डी में।
थ्री डी फाइव हो जाएगा और एक
हाँ तो ये हो गया, ठीक है, थ्री डी फाइव हो गया और फोर एस वन।
three D five four
अब बताइए ये कौन से रूल को वायलेट कर रहा है? क्या हुंड को वायलेट कर रहा है? नहीं, सिंगली ऑक्यूपाइड किया गया पहले, पेयरिंग नहीं कराएगी उससे पहले, है ना, हुंड को फॉलो कर रहा है। पाउली, क्या किस कोई ऐसे दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं जिनके चारों क्वांटम नंबर आइडेंटिकल हो जाए? नहीं, पाउली के हिसाब से भी सही है, लेकिन अफबाउ के हिसाब से गलत है। अफबाउ कहेगा कि भैया ये फोर एस की एनर्जी कम थी थ्री डी से, और आप इसे बिना फुलफिल किए हुए आगे बढ़ गए हो, तो हमें तो फॉलो ही नहीं कर रहे हो। इसका मतलब जो ये करेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ये इनकरेक्ट है विथ रिस्पेक्ट टू अफबाउ। ये बात समझ में आया ना? इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो आप कभी भी four S two three D four नहीं दोगे, D four electronic configuration state नहीं करोगे, हमेशा डी फाइव करोगे, ठीक है।
yes sir
तो नोट कर लीजिए,
sir आप बाबू को नाराज़ हो गए होंगे।
ये बेटर चीजें देता है ना। इसके साथ हम कंपाइल करेंगे, लगभग छह फीट ये रखेंगे और चार फीट का रखेंगे वो मार्कर वाला, या मार्कर चार फीट छह फीट और चार फीट ये रखेंगे, ठीक है। नहीं नहीं, धूल नहीं उड़ेगा, साथ में फिगर बनाना हुआ तो इससे अच्छा रहता है फिगर बनाना, और जो लिखना होता है वो उससे लिखना होता है ना, तो दोनों चीज का कॉम्पैक्ट मिलेगा ना, तो वो मस्त लगेगा, ठीक। देखो तो ट्वेंटी नाइन हो गया, अब यही बात रिकॉर्ड होगी, बता
सर अब सोनी वाले कैमरा लिख दीजिए इससे यहाँ पे फिगर दिखाइए।
लाइट लगे तो सोनिया लगा देंगे। इधर देखो तो ये हो गया ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन के लिए जेड एटॉमिक नंबर ट्वेंटी नाइन, मतलब number of proton twenty nine, atom electrically neutral होता है तो निगेटिव चार्ज भी उतने ही होंगे ट्वेंटी नाइन। ये बात समझ में आ गया। अब ट्वेंटी नाइन का electronic configuration one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, और फोर एस टू से पहले क्या आएगा, फोर एस टू और थ्री डी नाइन हो जाएगा ना। देखो दस, दस, बीस और नौ, ट्वेंटी नाइन हो गया है ना। अब फिर जो डी फोर पे संकट था वही डी नाइन पे संकट है, है ना, सेम चीज है ना, एसिमेट्री है।
वो जस्ट हो जाएगा और ये
हाँ, इसका मतलब देख लेते हैं पहले कि क्या क्या चीजें, हालात क्या पैदा हुए हैं। तो ये हो गया आपका फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन है और थ्री, थ्री डी में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, नाइन इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पांच, है ना। फिर हुंड रूल को फॉलो करेंगे, अरे पाउली एक्सक्लूजन नहीं, सॉरी हुंड को, है ना, मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी पेयरिंग कराएँगे, छठा, सातवां, आठवां इलेक्ट्रॉन और नौवां इलेक्ट्रॉन, इसकी पेयरिंग नहीं हो पाई।
और फॉलो नहीं करेगा।
ये क्या है, एसिमेट्रिक है, ठीक है, तो यही बात हो गई, एसिमेट्रिक हो गया, सिमेट्रिक नहीं है, लैक ऑफ सिमेट्री है। और एक्सचेंज एनर्जी, कोई भी एक्सचेंज वेक्सचेंज, ठीक है, तो सिमेट्री लैक कर रहा है, that is most important. अब हम कहेंगे अगर ये इलेक्ट्रॉन उठ के यहाँ आ जाए तो ये जो एसिमेट्रिक था वो क्या हो गया, ये सिमेट्रिक हो गया, है ना।
पाउली को
हाँ नहीं, पाउली कर रहा है, हुंड को नहीं कर रहा है, अरे सॉरी अब्बाहु को, अब्बाहु को नहीं कर रहा है।
नहीं सर अबाउ
फोर एस की एनर्जी कम थी, ये बात समझ में आया ना, फोर एस की एनर्जी कम थी, फिर भी इसे हाफ फील्ड भर, भर के पूरा ना हमने भरा नहीं और आगे चले गए, तो ये लेकिन करेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, करेक्टेड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो क्या लिखेंगे, four S one and three D ten कहेंगे, ठीक है, नोट कर लीजिए।
ten
ठीक है, पैरामैग्नेटिक मतलब पैरामैग्नेटिक जो मैग्नेटिक को अट्रैक्ट करता है, मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट होता है ना, पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक है ना, जो रिपेल होता है। तो अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वो क्या होगा, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर होगा। इसका मतलब कि जो स्कैंडियम है इसका मैग्नेटिक बिहेवियर क्या बोला जाएगा, पैरामैग्नेटिक बोला जाएगा। ये बात समझ आ गया ना, ठीक। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो होता तो हम लोग क्या कहते, डाय।
डायमंड
तो यहाँ पे लिख लीजिए मैग्नेटिक बिहेवियर पैरामैग्नेटिक,
क्या लिखते हैं सर? पैरामैग्नेटिक।
मैग्नेटिक बिहेवियर पैरामैग्नेटिक हो गया। लिखिए, write down the electronic configuration of C R three plus ion.
तीन माइनस हो जाएगा ना।
तो जब भी हमें है ना आयंस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया जाता है कि आयन, किसी भी आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करिए, सबसे पहले हम लोग पेरेंट एटम का करेंगे। किसका करेंगे? पेरेंट एटम का। और अगर वो पॉजिटिव आयन है तो इलेक्ट्रॉन रिमूव करेंगे, कहाँ से? बैलेंस सेल से, आउटर मोस्ट बैलेंस सेल से, ठीक है। और अगर वो निगेटिव आयन है तो इलेक्ट्रॉन एड ऑन करेंगे, कहाँ पे? आउटर मोस्ट सेल में। ये बात समझ में आया ना? तो ये ध्यान रहे, ये क्रोनोलॉजी होगी। सबसे पहले आप पेरेंट एटम का करोगे, उसके बाद आयंस की तरफ प्रोसीड करोगे। आयंस अगर पॉजिटिव है इलेक्ट्रॉन रिमूव होगा from outer most shell, negative है ऐड होगा in outermost shell, ठीक।
तो ऐड होगा।
तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, हम लोग जानते हैं क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, सीआर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया one S two, two S two, ठीक है, two P six, three S two, three P six, four S two और, अ, फोर एस वन होता है, और थ्री डी क्या होता है, फाइव होता है। ये बात समझ में आ गया। तो फोर एस की एनर्जी कम है, इसका ये मतलब नहीं है कि फोर एस अंदर होगा, फोर एस बाहर होगा। ये बात समझ में आया ना। उसकी एनर्जी कम थी इसलिए वो पहले लिखा गया था, पहले भरना था इसलिए लिखा गया था पहले, लेकिन वो आउटर मोस्ट सेल है। ये बात समझ में आ गई है। और थ्री डी इनर सेल हो जाएगा, अंदर की तरफ है, ठीक। अब थ्री डी में कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, पाँच इलेक्ट्रॉन है। सबसे पहले सी आर प्लस, अगर एक प्लस है तो आप क्या करोगे, एक इलेक्ट्रॉन रिमूव करोगे, और कहाँ से रिमूव करोगे, आउटर मोस्ट कौन है, फोर एस है, फोर एस इलेक्ट्रॉन ये रिमूव कर दिया। अब अगर टू प्लस है तो क्या करोगे, दो इलेक्ट्रॉन रिमूव करोगे, तो एक पहले फोर एस से करेंगे, अब जब वहाँ नहीं है रिमूव करने के लिए तो कहाँ आएँगे हम, थ्री डी में आएँगे। तो क्या हो गया, दो रिमूव हो गया। लेकिन जब तीन इलेक्ट्रॉन रिमूव करना है तब क्या करेंगे हम लोग, एक और इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देंगे। तो क्या हो गया, ये क्रोमियम थ्री प्लस का है। क्या ये स्कैंडियम से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है। इसका मतलब अगर आपने गलत अप्रोच किया, गलत अटेम्प्ट किया, गलत तरीके से अटेम्प्ट किया आयंस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, बिल्कुल गलत होगा। बहुत कुछ बदल गया। इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, इसके पास एक था, इसके पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, तीन हो गए। इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो क्या हो गया, under root N N plus two, मतलब three and two five, root fifteen हो गया, ठीक है। और थ्री पॉइंट एट फाइव आता है ये, नियरली three point eight five B M, मतलब बोहर मैग्नेटॉन। उसके बाद ये अब बिहेवियर तो वही रहेगा, क्या है ये, पैरामैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक। तो ये ध्यान रहे कि जब भी आप आयंस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे, कभी भी उसमें, उससे आप डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन सब्ट्रैक्ट नहीं करोगे। ये बात समझ में आया ना। You always proceed chronology, atom, parent atom, then ion. Electron या ऐड करना हो या क्या करना हो, हाँ सब्ट्रैक्ट करना हो, वो सब बैलेंस सेल में। Write down electronic configuration of cuprous ion. Write down electronic configuration of cuprous Cuprous and cupric ion दोनों लिख लीजिए।
Plus
cuprous C U plus one होता है क्यूप्रस, और सी you two plus क्या होता है? क्यूप्रिक होता है। सी you plus one है ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, C U plus one state ऐसे लिखते हैं रोमन में, या इसको ऐसे लिखते हैं ना, ये क्यूप्रस है। और मॉडर्न चल रहा है सी you first है ना, और सी you two plus, या इसी को हम लिखते हैं सी you two plus, cupric हो गया। इनका इसी लिखना है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन।
उसका क्यू क्यू प्लस आया है फोर एस जीरो थ्री।
तो सबसे पहले कॉपर का लिखेंगे, तो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कॉपर का 29 था, है ना, 29 का मतलब 18 के बाद है, है ना, ठीक है, तो 18 के बाद मतलब 18 किसका होता है? आर्गन का होता है, तो आर्गन 18 हो गया, ए आर लिख दिया, 18 में काउंट नहीं करना है। अब 9 और बच गया, 9 और 17, 9 और बच गया, तो 9 में हम लोग जानते हैं कि फोर एस में इलेक्ट्रॉन जाएँगे कितने, एक, और डी में कितने जाएँगे?
में बी में दस जाए।
अरे कॉपर 29 है ना, तो ज्यादा बच गया ना, कितना, 11 बच गए, तो डी में 10 जाएँगे। ये एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था, लेकिन देखिए ये एनर्जी के टर्म में लिखा हुआ है, फोर एस अंदर लिखा है, एनर्जी कम है, लेकिन ये आउटर मोस्ट है, है ना, तो इसको रिकरेक्ट कर लेंगे, ठीक है। क्या कर लेंगे हम लोग इसको, that could be written as a, uh, three D ten और फोर एस वन लिख लेंगे। हम लोग इलेक्ट्रॉन अब रिमूव करेंगे कहाँ से, ठीक है, जाहिर सी बात है एस में से। तो जो ये कॉपर था, copper plus C U plus, तो एक इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे आप, किसका, ये बैलेंस सेल आउटर मोस्ट सेल का, तो आर्गन हो जाएगा, और थ्री डी टेन और फोर एस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है।
अरे सर
इसका मतलब इसके पास कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए, सब पेयर्ड हैं, 10 के दसों पेयर्ड हैं, ये बात समझ में आया ना। अनपेयर्ड क्या है, जीरो। इसका मतलब इसका मैग्नेटिक बिहेवियर क्या होगा, डायामैग्नेटिक। मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एन क्या हो गया, जीरो। तो ये सारे फैक्ट लिख लीजिए। Number of unpaired electron, Number of unpaired electrons that is equals to zero ठीक है? इसका मतलब एन क्या हो गया? ज़ीरो हो गया। तो magnetic moment mu that is square root of n n plus two और एन की वैल्यू ज़ीरो रखते ही ये क्या आने वाला है? ज़ीरो आने वाला है। तो ज़ीरो बी एम आ गया, बोहर मैग्नेटॉन। मैग्नेटिक बिहेवियर क्या हो गया? डायामैग्नेटिक। डायामैग्नेटिक। कहाँ हो गया?
Zero three nine.
तो सी you two plus के लिए पहले क्या करेंगे? सी यू लिख लेंगे। सी यू क्या हो गया? Argon and four S one three D ten. फिर फोर एस बाद बाहर लिख लेते हैं। अब क्या होगा? सी you two plus एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा पहले फोर एस से, अब फोर एस में अवेलेबिलिटी नहीं है तो कहाँ से निकालेंगे? थ्री डी से। तो थ्री डी क्या हो गया? नाइन, और फोर एस ज़ीरो हो गया। इसका मतलब फोर एस में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है और डी में क्या है? नाइन इलेक्ट्रॉन है। इसका मतलब पहले एक एक भरे गए होंगे, रहे पहले थे, पेयर थे, और एक को क्या किया गया है? अनपेयर्ड किया गया है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो गए? वन। इसका मतलब ये डायामैग्नेटिक है पैरामैग्नेटिक है? ये पैरामैग्नेटिक हो गया। विथ मैग्नेटिक मोमेंट है ना? मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो गया? Mu under root one plus one into one plus two मतलब थ्री। तो वही हो गया one point seven three two B M. Paramagnetic, paramagnetic. अब क्लासिकल वाला पार्ट आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर का बचा है, ठीक है, वो बहुत तेज़ी से ब्रीफ कर देंगे एक टर्न में, है ना, और एक टर्न लेंगे उसका कुछ डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है, वो डेरिवेशन करा देंगे तो ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। हाँ।